हेलो एबरीबरन कैसे हैं आप सभी लोग आशकती हूं आप सभी लोग स्वस्थोंगे मस्थोंगे दोस्तों वेलकम बैक माई यूटूब चैनल सुनाना तिवारी जो आप लोगों के लिए कई औशधी गुडों की जानकारी लेकर हमेशा आती रहते हैं दोस्तों आज फिर मैं आप लोगों के लिए सहजन के कई औशधी गुडों को लेकर आई हूं दोस्तों सहजन की हर एक चीज में इतनी जादे अंटियोक्सिडेंट फरपूर मातरा में पाए जाते हैं जो कि हमारे सरीर को बहुत ही लाप प्रतान करते हैं दोस्तों इनका सेवन अगर हम नियमित रूट से करें तो हमें डापिटिक जैसी समस्या से बहुत ही जल्दी निजाद मिल जाता है तो इनकी हर वो चीज डापिटिक जैसी बिमारीयों के लिए संजीवनी भूटी का काम करती है तो इनकी पत्तियों को आप सुखाके इनका स्लिवन कर सकते हैं जो बहुत ही लापकारी से धुए हैं और इनके जो फल निकलते हैं जिने हम रमिस्टिक भी कहते हैं सबजी शू पत्तियां होती हैं मैंने अपनी पिछली वीडियो में बताया था इनकी नरम पत्तियों के पकोड़े कैसे बनाने हैं जो टाइबटेस के पेशन्ट को भी और हम नार्मन लोग भी आ सकते हैं बहुत ही देश्ची रत का है दोस्तों फायदा बहुत भरपूर है क्योंकि इनकी ह मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें कॉमन शेयर करके बताईए मेरी वीडियो कैसे लगती है आपको फिर मिलते हैं अपने मैक्स वीडियो में कुछ नाए ड्यूटी टिप्स हेर टिप्स और कुछ अंशदी बूडों के बारे में जानने के लिए अब तक के लिए बाबाए द कुछ तो अपने के लिए और शेबाब हो जटे क्ता हैं आपको एबाब के लिए आपको तो